Hi guys, welcome to my YouTube channel Venus CricPedia. कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सभी अच्छे होंगे। आज बात करेंगे 6 तारीख से जो सीरीज स्टार्ट होने जा रही है जिम्बाब्वे और Sri Lanka के बीच में। मैं पहले काफ़ी एक्साइटेड था इस सीरीज को लेके, थोड़ा सा अभी भी हूँ, लेकिन उतना नहीं जितना पहले था। रीज़न क्या है, कैसे है, सब बताऊंगा आपको इस सीरीज़ में। प्रेडिक्शन भी करूंगा इस सीरीज की कि मुझे क्या पसंद है, जो मुझे पसंद है वो आपको भी पसंद होगा। जो सीरीज लास्ट हुई थी जिम्बाब्वे की आयरलैंड से, उसके बारे में मैंने कहा था, एकमात्र सीरीज ऐसी थी जिसके बारे में मैंने आपको कहा था कि भाई इस सीरीज को मिस मत करना। और सीरीज के तीनों मैच कलरफुल हुए। सैडली मैं वो सीरीज कवर नहीं कर पाया because उसके मैचेस चले ही थोड़े से ऐसी टाइमिंग, एक बिल्कुल रात में था, एक फिर दिन में था, तो मतलब जो ऑफिस टाइम होते हैं, तो मैं कवर नहीं कर पाया उसको। बट I am sure आपको हेल्प मिला होगा। अब चलते हैं, करते हैं बात इस सीरीज़ के बारे में। तो सबसे पहले देख लेते हैं स्क्वाड, जो कि चेंजेस काफ़ी ज़्यादा हुए हैं दोनों टीमों में। ये स्क्वाड है Sri Lanka का। Kusal Mendis को कप्तान बना दिया गया है भैया, और Charith Asalanka को वाइस कैप्टन। असलंका वैसे मेरे फेवरेट प्लेयर हैं और मेंडिस तो टैलेंटेड प्लेयर रही हैं, काफ़ी लंबे समय से परफॉर्म करते आ रहे हैं। Pathum Nissanka एक और ऐसे प्लेयर हैं जो काफ़ी वनडे में स्पेशली बहुत अच्छा कंटिन्यू रन बना के दे रहे हैं इनको। उसके बाद Avishka Fernando की वापसी हुई है जो कि एक अच्छे प्लेयर हैं। निसांका और फर्नांडो ओपन अगर करते हैं तो बड़े अच्छे प्लेयर हैं। समाराविक्रमा एक और अच्छे प्लेयर इनको मिलते हैं। तीनों सेम सेम से तरह से खेलते हैं। इनफैक्ट चारों, मेंडिस, निसांका, फर्नांडो, समाराविक्रमा सेम खेलते हैं। टेक्निकल प्लेयर हैं चारों ही, चारों ही रनिंग बिटवीन the wicket अच्छे करते हैं और पारी को खेलने का तरीका भी सेम ही है, ना बहुत स्लो है ना बहुत फास्ट है। असलंका थोड़े डिफरेंट है, जमने के बाद ही सिक्स हिटिंग कर लेते हैं। आर्चर के मैं मेन मेन प्लेयर के बारे में बात करूंगा जो अच्छे, Nuwanidu Fernando एक और प्लेयर है। तो यहाँ पे जब ये लोग टीम बनाते हैं ना तो ये कमी छोड़ देते हैं। अब ये लोग क्या कर रहे हैं कि जो प्लेयर चुन रहे हैं वो सारे एक जैसे चुन रहे हैं। एक अच्छी टीम की निशानी होती है कि वो ऐसे ना किया जाए। स्पेशली आज के टाइम में आपको दो बल्लेबाज अगर आपके पास टेक्निकल अच्छे हैं तो that's enough, बाकी थोड़े से अग्रेसिव खेलने वाले होने चाहिए। Dasun Shanaka कप्तानी जा चुकी है और अब मिडिल ऑर्डर में एज एन बैट्समैन खेलेंगे ओनली, बॉलिंग भी कर लेते हैं हल्की फुल्की। मेरे लिए अच्छा ही, मेरे ख्याल से अच्छा ही रहा इनके लिए, क्योंकि बैटिंग इनकी डिप हो रही थी काफ़ी ज़्यादा। उसके अलावा लियानगे ठीक ठीक प्लेयर है। तीक्षणा के बारे में देखो, ये इनकी बड़ी ही एक अच्छी बात है। Theekshana, Madushanka, चमीरा तीनों क्वालिटी बॉलर हैं। दो फास्ट बॉलर अच्छे हैं और एक स्पिनर अच्छा है। और यही एक वजह है जिसकी वजह से मैं ये कह रहा हूँ कि ये सीरीज मुझे पहले बहुत अच्छी होनी पसंद थी, अब नहीं है।
कि भाई क्वालिटी में आप देखो ना कितना बड़ा डिफरेंस आ चुका है। Dunith Wellalage एक और अच्छे प्लेयर जो बैटिंग भी अच्छी कर लेते हैं, बॉलिंग भी अच्छी करते हैं। Pramod Madushan उतने खास नहीं है, वेंडर्स उतने खास नहीं है। धनंजय की वापसी हुई है और ये हल्की फुल्की बैटिंग भी कर लेते हैं। जब से इन पे एक्शन पे उंगली उठी तब से इनकी जो धार है वो कम हो गई। उसके अलावा हसरंगा है, लेकिन थोड़े से बता रहे हैं कि ये इंजर्ड है, पूरे फिट नहीं है, शायद नहीं खेलेंगे। तो ओवर एंड ओवर अगर आप स्क्वाड देखोगे तो श्रीलंका का जो स्क्वाड है वो काफ़ी अच्छा है, स्पेशली अगर आप कंपेयर करोगे जिम्बाब्वे से। इसकी बात हम यहाँ पे करेंगे। अब अब यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा दूसरा रीजन। क्या आपको यहाँ पे शॉन विलियम दिखाई दे रहे हैं? क्या आपको यहाँ पे वेस्ले मदेवीरे दिखाई दे रहे हैं? ये कमी है इस स्क्वाड की। दो बहुत ही अच्छे प्लेयर, स्पेशली मैं कहूँगा विलियम्स, शॉन विलियम्स, उनकी तो कमी बहुत ज़्यादा खलने वाली है इनको, क्योंकि भाई साहब वो बड़ी अच्छी तरह से मिडिल ऑर्डर में खेलते थे, बॉलिंग भी डालते थे। अब इस दौरे पे उनकी कमी खलने वाली है, ये एक वजह बन गई है। क्योंकि देखो, एक तो उधर बॉलिंग अच्छी है, उधर फास्ट बॉलर भी दोनों क्वालिटी हैं, चमीरा मधुशंका और स्पिनर भी क्वालिटी है भाई। हसरंगा हो या धनंजया हो या तीक्षणा हो, उनको खेलने के लिए यहाँ बैट्समैन कौन है? इरवाइन चलो ठीक है। उसके बाद मिडिल ऑर्डर में आप आओगे तो आपको मिलेंगे सिर्फ राजा और बर्ड। इवन राजा पे भी आप ट्रस्ट नहीं कर सकते। राजा क्या करना, थोड़ी पर्सनल ईगो में खेलता है समटाइम्स, कि उसको मारना है शॉट, चाहे कंडीशन है कि चाहे नहीं है। बर्ल भी ऐसा ही है, वो भी एक काइंड ऑफ सक्सीडर है, उस तरह से जम के नहीं खेलता। तो यहाँ है इनके साथ दिक्कतें। ऊपर से बात करें, Craig Ervine अच्छे प्लेयर हैं, ये लंबा खेल सकते हैं, एकमात्र प्लेयर लग रहे हैं जो लंबा खेल सकते हैं इस लाइनअप में। उसके अलावा अकरम फराज कौन है मैं इनको नहीं जानता। Joylord Gumbie मेरे को काफ़ी इंप्रेस किए थे, मतलब लग रहा है कि बंदे में टैलेंट है, लेकिन इस दौरे पे तो तंग होएगा भैया ये। जोंगवे एक नीचे आते हैं, बॉलिंग बैटिंग दोनों करते हैं, लेकिन कुछ खास उम्मीद इनसे मत कीजिएगा। इसके अलावा काइतानो, जो भी अजीब सा नाम है इनका, <laughs> ठीक है, मुझे नहीं पता भाई क्या नाम है, ये कैसे बोलेंगे इसको। तो काइतानो वालों को भाई साहब कुछ खास नहीं कर पाएंगे ये। खमुन खनवे ये खून ही कर लेगा, अपना खुद का ही खून कर लेगा ये, इतने खून बहाएगा, कोई फ़ायदा नहीं, इससे भी कुछ नहीं होना। Clive Madande ये एक अच्छा प्लेयर है, आ, अब स्पिन पे टेस्ट होना बाकी है। Wellington Masakadza स्पिनर है, ठीक ठीक है, बहुत अच्छे, मैं इनको नहीं कहूँगा। एक और आया मफुज्जा टपीवा, टोपी वाला, <laughs> ठीक है, तो इसका मैंने नहीं देखा इसको मैंने। Tony Munyonga एक अच्छे प्लेयर मेरे को लगे लगे बंदे में टैलेंट, बट वही वाली बात है, देखो यहाँ पे दिक्कत फंस जाएगी इनकी स्पिन खेलने की जो टेक्निक है। फिर आपको मिलेगा Richard Ngarava जो अच्छा बॉलर है, Blessing Muzarabani अच्छा बॉलर है। बॉलिंग में मुझे जिम्बाब्वे में उतना कमी दिखाई नहीं दे रहा, बॉलिंग ठीक है। नीचे फिर आपको मिलेगा Sikandar Raza और मिल्टन शुम्बा, ये भी ठीक है, कमी वहीं फंस जाती है।
कमी भैया वहीं फंस जाती है। और मैच भी कहाँ पर है, कोलंबो में। कोलंबो जाना जाता है डिफेंड बायस टोटल के लिए, वहाँ पे बहुत हाई स्कोर्स नहीं बनते हैं ट्रेडिशनली। प्रेडिक्शन की बात कर लेते हैं फाइनल, ज़्यादा ज़्यादा समय इस पर बर्बाद नहीं करेंगे हम। जिम्बाब्वे देखो मैं बता रहा हूँ आपको, की प्लेयर जो उनके हैं उनकी उनको जो मिस करेगा इस दौर पे बहुत बुरी तरह से करेगा और ये उनको वल्नरेबल बनाता है। श्रीलंका बहुत स्ट्रॉन्ग टीम है, अपने घर के अंदर खेल रही है। लास्ट ईयर तो उन्होंने इंग्लैंड सॉरी ऑस्ट्रेलिया तक को हराया था, और इस साल जो एशिया कप हुआ था आपको पता होगा, उसमें भी इन्होंने इंडिया को भी तंग किया था भाई, है क्या ना। तो ये एक बड़ी ही दिक्कत वाली बात है जिम्बाब्वे के लिए। तो मैं तो ये कहूँगा कि भाई मैं जाऊँगा श्रीलंका के साथ दो एक से ये मैच जीतने, और एक मैच भी ऐसा होगा आप देख लेना, श्रीलंका गिफ्ट करेगा जिम्बाब्वे को, यानी कि जिम्बाब्वे की औकात नहीं है मैच जीतने की, श्रीलंका को श्रीलंका के अंदर हराने की जिम्बाब्वे की औकात नहीं है, श्रीलंका खुद गिफ्ट कर सकता है मैच। एक मैच जो जिम्बाब्वे जीतेगा वो ऐसे जीतेगा, और वही मुझे लग रहा है एकमात्र ट्रेडेबल मैच होगा इस सीरीज का, क्योंकि देखो दोनों टीमें ना भूखी नंगी हैं, श्रीलंका के भी हालात अच्छे नहीं है, जिम्बाब्वे के भी हालात अच्छे नहीं है, तो एक मैच तो बनेगा। अब पहला मैच ही जिम्बाब्वे को जिता के बाकी दोनों लंका को जिताएंगे ऐसा रखेंगे वो लोग, या पहला मैच जिताएंगे लंका को फिर दूसरा जिताएंगे जिम्बाब्वे को ताकि सीरीज का रोमांच बना रहे, ऐसा करेंगे, या शुरू के दोनों जिता देंगे श्रीलंका को और आखिरी मैच जिम्बाब्वे को दे दें एज एन के भाई तुम आए, हैप्पी बर्थडे टू you, जाओ वापस, तो अलग बात है। अगर वो कंडीशन बनती है थर्ड वाली तो सबसे बेटर कंडीशन वो होगी आपके लिए, क्योंकि फिर आप लगभग ये मान के चलो कि थर्ड मैच जो होगा उसमें जिम्बाब्वे या तो मैच जीतेगा या फेवरेट आएगा उस केस में। एनीवेज जो भी रहेगा हम टेलीग्राम में अपडेट करेंगे आपके साथ मैच अगर करेंगे तो। ये मेरा टेलीग्राम चैनल का लिंक है, लिंक को मैं डिस्क्रिप्शन में पोस्ट कर दूंगा। ये मेरा यूज़र नेम है, अगर बाई चांस आप ज्वाइन ना कर पाएँ इसको तो आप मुझे मेरे यूज़र नेम पे मैसेज कीजिएगा, मैं आपको अपना लिंक शेयर करा दूंगा, शेयर कर दूंगा। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ ताकि आप किसी फेक चैनल में ना पहुँच जाएँ। चलिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे किसी और वीडियो में। Till then good bye and good luck.